नमस्कार, Your Money में आपका स्वागत है। मैं हूं कविता थपलियाल। Your money में हमारी कोशिश होती है वो जानकारी आप तक पहुंचाने की जो आपके फाइनेंशियल सिक्योरिटी से जुड़ी है। आज हमारा फोकस आपकी कंप्लीट Financial Planning पर रहेगा और आपके सवालों के जवाब देने के लिए मेरे साथ आज है Roongta Securities के C F P Harshvardhan Roongta. आपका स्वागत है हर्ष। शुरुआत करते हैं सवाल जवाब के सिलसिले के साथ और हमारे पहले दर्शक हमारे साथ फोन लाइन पे है और रोहित माहेश्वरी। नमस्कार रोहित, बताएं कहाँ से बोल रहे हैं आप और आपका सवाल क्या है?
मेरा सवाल मैडम ये है कि मैं पहले तो ये उड़ीसा से बोल रहा हूँ, पारादीप।
अच्छा, बताइए क्या सवाल है आपका?
हाँ मैम, मेरा एक, एक क्वेश्चन तो ये है कि मेरे को टर्म प्लान लेना है।
ठीक है, आपकी सालाना आय क्या है?
तो टेन लाख सी टी सी
ठीक है, और आपकी उम्र क्या होगी रोहित?
thirty five.
Thirty five. ठीक है, आपको टर्म प्लान लेना है। इसके अलावा आपका क्या सवाल है?
किस कंपनी का टर्म प्लान लेना है जो बेस्ट सूटेबल हो मेरे को?
हम्म
और दूसरा है कि अभी नेशनल पेंशन स्कीम जो इंट्रोड्यूस हुआ है अभी
हम्म जी जी जी
N P S N P S, तो उसको अभी हमारा एक सुपर एनुएशन फंड है ऑलरेडी कंपनी की तरफ से, एल आई सी से, तो उसमें हमारा फिफ्टीन परसेंट ऑफ बेसिक जाता है।
हम्म हम्म हम्म
तो अभी उसमें से टेन परसेंट एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूशन में डाइवर्ट कर, कर देंगे एन पी एस में, तो हम, हमको टैक्स बेनिफिट मिल जाएगा, ये बोला है। तो हमको एग्जिस्टिंग वाला ही देना चाहिए या इसको डाइवर्ट करना है?
ठीक है, चलिए आपके दोनों के दोनों ही सवालों का जवाब लेते हैं यहाँ पर हर्ष से। हर्ष, सबसे पहले टर्म प्लान पे आप क्या सलाह देंगे? ये कह रहे हैं कि इन्हें आ, सबसे बेस्ट प्रीमियम वाला टर्म प्लान चाहिए और आ, सालाना इनकी इनकम है टेन लैक्स।
वेल uh, Rohit जी, आप अगर अपना टर्म प्लान लेना चाहते हैं, बहुत सारी कंपनीज आपको online term policy options offer कर रही हैं। हम आपकी सुविधा के लिए इन सारी कंपनीज को हम दो बास्केट्स में डिवाइड कर देते हैं। एक you know एक बास्केट ये करेंगे जिसमें जिनका claim settlement ratio ninety percent and above है, क्योंकि जब आप पॉलिसी खरीदते हैं आपका अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि अगर आपको कुछ हो जाए तो आपके परिवार को क्लेम मिले। तो अगर हम क्लेम सेटलमेंट रेशियो कंपनी का अगर कंपेयर करते हैं तो लगभग छह कंपनीज हैं जिनका क्लेम सेटलमेंट रेशियो आपका नब्बे परसेंट से ज्यादा है, तो आपको उन कंपनीज में तरफ आप फोकस कर सकते हैं। कंपनी के नाम है L I C, I C I C I, H D F C, Kotak, Max New York Life, S B I. ये सारी कंपनीज हैं जो जिनका क्लेम सेटलमेंट रेशियो जो twelve thirteen financial year twelve thirteen का जो क्लेम सेटलमेंट रेशियो है वो नब्बे परसेंट के अबव है।
एक चीज और आपको ध्यान रखनी होगी कि इन कंपनीज के अगर हम प्रीमियम कंपेयर करें बाकी दूसरी कंपनियों से जिसका सेटलमेंट रेशियो कम है, उदाहरण के तौर पर आप एगॉन रेलिगेयर ले लीजिए, भारतीय अक्सा ले लीजिए, अवीवा, इन कंपनीज के साथ अगर आप कंपेयर करते हैं तो इनका प्रीमियम थोड़ा ज्यादा होगा। लेकिन मेरा सुझाव आपके लिए ये रहेगा कि आप उन्हीं कंपनीज के पास जाएं जिनसे आपको ये एक काइंड ऑफ अश्योरेंस मिलता है कि आपका क्लेम सेटलमेंट होगा, जो उनका ट्रैक रिकॉर्ड भी कहता है। तो आपने अपने मेल में लिखा था कि आपने H D F C click to protect shortlist की है, वो कंपनीज में आप आप उनका ऑनलाइन पॉलिसी खरीद सकते हैं, कोई हर्ज नहीं है। आप कंपेयर करना चाहें तो एच डी एफ सी का प्रीमियम आप कोटक, एस बी आई या मैक्स न्यूयॉर्क लाइफ, इनकी ऑनलाइन पॉलिसी से कंपेयर करें। अगर इनमें कोई सस्ता है तो आप वो चूज कर सकते हैं। दूसरा सवाल जो आपका था वो इनका एन पी एस और उसके टैक्स बेनिफिट्स को लेके था।
एन पी एस का था।
एन पी एस में दो दो तरीके के कंट्रीब्यूशन होते हैं। एक, अगर आप अपनी अपनी खुद की तरफ से आप एन पी एस के अकाउंट में Investment कर रहे हैं तो उसका जो डिडक्शन मिलता है वो section eighty C C D one, इसके तहत इसका डिडक्शन मिलता है। अब जो लिमिट है eighty C C D one वो और एटी सी का जो लिमिट है वो दोनों क्लब करके वन लाख रुपीस की लिमिट है, और आप उसके ऊपर भी अगर निवेश करते हैं डिडक्शन जो आपको मिलेगा वो वन लाख रुपीस का मिलेगा इन दोनों सेक्शंस को मिला के। लेकिन एक प्रोविजन जो आपकी आपके केस में है वो ये है कि आपके एम्प्लॉयर आपकी बेसिक सैलरी का टेन परसेंट काट के वो एन पी एस में जमा करना चाहते हैं। अगर हम वो वाला प्रोविजन देखें जहां पे एम्प्लॉयर कंट्रीब्यूट करता है तो वो एक अलग सेक्शन के अंडर में आता है जो है eighty C C D two. अगर आ, आपका टेन परसेंट ऑफ जो बेसिक सैलरी है उसके उतना ही अगर आपका एम्प्लॉयर आपके इन्वेस्ट कर रहे हैं तो जो भी Investment होता है वो आपकी एटी सी और eighty C C D one in limit के ऊपर होता है, उसमें कोई लेना देना नहीं है। दूसरा एडवांटेज और एक और ये है कि उसमें लिमिट भी बिल्कुल नहीं है। अगर आपकी बेसिक सैलरी मान लीजिए आपकी दस लाख रुपए है या बीस लाख रुपए आपकी कोई किसी भी एम्प्लॉय एम्प्लॉय की सैलरी अगर ट्वेंटी लाख भी है, उसका टेन परसेंट अगर वो भरते हैं तो पूरा टू लाख रुपीज आपको क्लेम मिल सकता है, उसका एक लाख से कुछ लेना देना नहीं है। तो वो जो लिमिट है वो वन लाख के ऊपर है। तो आपके सवाल का जो you know straight answer है वो ये है कि जो भी एम्प्लॉयर आपका कंट्रीब्यूट करेगा उसका आपका एटीसी के लिमिट से कोई लेना देना नहीं है।
चलिए, इसके अलावा आ, मैं पूछना चाहूंगी, अगर हमारे साथ फोन लाइन पे हैं रोहित अभी भी, आपने रिटायरमेंट प्लानिंग के बारे में कुछ सोचा है?
अभी मैडम एक तो मेरा पी एफ है जो कंपनी का जो जाता है पी एफ, और एक पी पी एफ है मेरे पास।
हम्म हम्म आ, आपने टर्म प्लान का जिक्र किया है, आपने अपने लिए कोई आ, मेडिकल Insurance लिया हुआ है?
अभी मेडिकल नहीं लिया है, बाकी एल आई सी का Insurance है कुछ, जीवन सुरभि, जीवन साथी एंड मेरे बच्चे का है जीवन तरंग एंड एक जीवन कोमल, ये है मेरा प्लान।
हम्म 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 हम्म। इसके अलावा आपकी किसी तरह की और कोई Investment आपने की हुई है?
है और तो एफ डी किया है बैंक में, आर डी किया है, पी पी।
बस। अच्छा ठीक है, मेरे ख्याल से एक मेडिकल Insurance प्लान इनको ले लेना चाहिए अपने लिए।
एब्सोल्युटली, अगर हम देखें थर्टी फाइव इयर्स एज है इनकी, अगर इन्होंने अच्छी बात की है कि ये टर्म प्लान लेना चाहते हैं, इन्होंने बाकी एन पी एस में जो निवेश कर रहे हैं वो रिटायरमेंट के हिसाब से उनके एम्प्लॉयर की तरफ से हो रहा है। खुद की तरफ से अगर ये सोचें तो इन्होंने जो भी Investment किए हैं, जितना हमने समझा है वो पूरा डेट की तरफ है।
हम्म
एल आई सी का पोर्टफोलियो है इनका, एफ डीज हैं।
बिल्कुल
थोड़ी इस उम्र में अगर ये चाहें तो इक्विटी एक्सपोजर लेना चाहिए इन्हें, और लॉन्ग टर्म प्लानिंग के हिसाब से अगर रिटायरमेंट का कॉर्पस बनाना चाहते हैं तो अभी भी बहुत लेट नहीं हुआ है, इनके पास करीबन पच्चीस साल अभी भी हैं और ये अच्छा खासा कॉर्पस बना सकते हैं।
बिल्कुल
सो रोहित जी, मेरा आपके लिए सुझाव ये भी रहेगा, थोड़ा फोकस आप अपने रिटायरमेंट प्लानिंग, मेडिक्लेम जो एक आपकी एम्प्लॉयर प्रोवाइड करते होंगे आपको, लेकिन आपको एक इंडिविजुअल मेडिक्लेम पॉलिसी लेना भी कंसिडर करना चाहिए। तो इस प्रकार आप एक पूरा फाइनेंशियल प्लान पूरा बना पाएंगे और आपके जो सिक्योरिटी है, जो फ्यूचर के एस्पेक्ट्स का हम देखते हैं तो रिटायरमेंट एक बहुत इंपॉर्टेंट you know एक इवेंट है वो जो होने ही वाला है, तो आपको उसके लिए थोड़ा Investment एग्रेसिव पोर्टफोलियो में बनाना शुरू करना चाहिए।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। और रोहित, रिटायरमेंट के अलावा आपने कहा आपका एक बेटा भी है, तो I am sure उसकी पढ़ाई के लिए और भविष्य के लिए, बेहतर भविष्य के लिए भी आपको निवेश स्ट्रैटेजी बनानी चाहिए। तो मेरे ख्याल से आपको बैठना पड़ेगा और अपने गोल्स अलाइन करने होंगे, मार्क डाउन करने होंगे, लिखने होंगे और उसके बाद आपको अपनी एक निवेश रणनीति तैयार करनी होगी। लेकिन उससे पहले जल्द से जल्द अपने लिए आप एक टर्म प्लान ले लीजिए। यही सलाह आज आपको your money दे रहा है। इसी के साथ फिलहाल वक्त है ब्रेक का, लेकिन ब्रेक पे जाने से पहले आपको बता दें, अगर आप भी हमसे mutual fund, insurance, credit card, loan या कंप्लीट Financial Planning से जुड़ा कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो अपना सवाल अपने कॉन्टैक्ट नंबर के साथ M F at money control dot com पर भेज दीजिए। साथ ही आप हमारे फेसबुक के पेज पर भी अपना सवाल पोस्ट कर सकते हैं और your money के पुराने एपिसोड्स भी यहाँ देख सकते हैं। Your money में आपका फिर से स्वागत है। हमारा फोकस है आपकी कंप्लीट Financial Planning पर, सवालों के जवाब दे रहे हैं Harshvardhan Roongta. लेते हैं अगला सवाल। हर्ष, हमें मृणाल ने ईमेल भेजा है और ये पुणे में रहते हैं और थर्टी फाइव थाउजेंड इनकी हर महीना सैलरी है। बहुत ही शॉर्ट टर्म गोल है इनका, इनको दो से तीन लाख रुपए चाहिए तकरीबन डेढ़ साल में। जानना चाहते हैं कि अपना गोल ये कैसे अचीव करे और साथ ही ये बीस हजार रुपए हर महीना इन्वेस्ट करना चाहते हैं। शॉर्ट टर्म गोल के लिए ही इन्वेस्ट कर सकते हैं ये। तो बहुत इंटरेस्टिंग सवाल है। Your money में अक्सर हमें लॉन्ग टर्म गोल्स के लिए लोग सवाल पूछते हैं, रिटायरमेंट के लिए, बच्चे की पढ़ाई और शादी के लिए, लेकिन शॉर्ट टर्म गोल्स को लेके लोग इतने फोकस्ड नहीं रहते हैं, उन्हें लगता है कि जितना हमने बचाया हुआ है उसी को हम अपने गोल को पूरा करने में इस्तेमाल कर लेंगे। लेकिन यहाँ स्पेसिफिकली मृणाल को एक दो से तीन लाख रुपए चाहिए डेढ़ साल में, तो ऐसे किस तरह का रोड मैप आप उनको सजेस्ट करेंगे?
ब्रेन मुनाल, आप जो Investment ट्वेंटी थाउजेंड का करना चाहते हैं, मेरा सुझाव ये रहेगा कि आप बैंक की रिकरिंग डिपॉजिट में करें, क्योंकि जो one point one and half years का जो आपका टेन्योर है वो टेन्योर में आपके लिए बैंक रिकरिंग डिपॉजिट ज्यादा बेहतर होगा। अगर हम एट परसेंट का भी ब्याज देखें जो आप कमाएंगे डेढ़ साल के अंदर, आपका जो टोटल कॉर्पस बनता है वो है three lakh eighty thousand rupees. अगर हम इनकम टैक्स भी काट दें इसमें, क्योंकि ये टैक्सेबल इनकम है, तो भी आपका जो you know अगर ट्वेंटी परसेंट टैक्स ब्रैकेट में है तो भी आपका थ्री लाख से ऊपर होगा जो आपका टारगेटेड सम है। तो आप बैंक के रिकरिंग डिपॉजिट करें और उस प्रकार अपना कॉर्पस बना लें। ट्वेंटी थाउजेंड आपका बजट ऑलरेडी है तो आप उसमें निवेश करना कंटिन्यू कर सकते हैं।
इसके अलावा हर्ष, मैं जानना चाहूंगी कि अगर कोई डेट Mutual Funds में निवेश करना चाहे शॉर्ट टर्म गोल के लिए, तो क्या ये सही रणनीति होगी?
वेल, कविता, अगर हम डेट फंड्स की बात करें तो अभी एक जो सिचुएशन हो रखा है डेट फंड का, वो ऐसी ऐसा हो रखा है कि कोई एक पर्टिकुलर डायरेक्शन नहीं मिल रहा है इंटरेस्ट रेट्स के। नॉर्मली डेट फंड्स क्या होता है, वो इंटरेस्ट रेट के जो मूवमेंट्स होते हैं उसको ही कैप्चर करना चाहता है।
बिल्कुल
अगर इंटरेस्ट रेट फॉर उदाहरण अगर गिर जाते हैं तो आपके फंड में प्रॉफिट हो रहा है, और अगर इंटरेस्ट रेट बढ़ता है इकोनॉमी में, इंडस्ट्री में, तो आपका आपके पोर्टफोलियो में आपको लॉस होने लगेगा।
बिल्कुल,
So interest rates and price inversely related होते हैं। अभी जो सिचुएशन है इससे आपको कुछ भी जो क्लैरिटी है वो सिक्स मंथ्स तक कम से कम नहीं मिल सकती।
छह से आठ महीने तो आप लगा ही लो कि कुछ क्लैरिटी नहीं मिलेगी।
कारण है कि एक तरफ आपके पास एक मेजोरिटी से सरकार है जो प्रो ग्रोथ है और वो ग्रोथ को पुश करने के लिए रिफॉर्म्स लाना चाहती हैं, और ये सब चीज हम देखेंगे कि केपेक्स होगा, I mean जो इन्वेस्टमेंट्स होने लगेंगे और और इन्फ्लेशन पे इसका असर आने वाला है, तो इंटरेस्ट रेट्स घटाने की भी बात होने वाली है तो कि ताकि you know कि ग्रोथ की तरफ फोकस रहे, which will lead to higher inflation.
बिल्कुल
अगर हम अप्रैल के सी पी आई फिगर्स देखें तो eight point five nine percent है, जो ऑलरेडी तीन महीने के it's a three months high. दूसरी तरफ हमारे पास आर बी आई है जिनका फोकस बहुत क्लियरली इन्फ्लेशन को कंट्रोल करने के लिए है।
बिल्कुल, ग्रोथ से ज्यादा वो इन्फ्लेशन को यहाँ पे कंट्रोल करना चाहते हैं,
एब्सोल्युटली। तो उर्जित पटेल कमेटी की जो रिपोर्ट है उनको वो बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करना चाहते हैं, जिसमें क्लियर रोड मैप दिया गया है टू थाउजेंड फिफ्टीन तक एट परसेंट ब्याज दरें, जो inflation inflation is eight percent and two thousand sixteen तक सिक्स परसेंट होना है।
inflation rate है,
तो अगर ये वो रोड मैप लेके चल रहे हैं तो आर बी आई को रेट्स घटाना शायद मुश्किल होने वाला है।
या तो वो मेंटेन ही रखेंगे, उसको बढ़ाएंगे तो फिलहाल नहीं।
बढ़ाने का तो पता नहीं अब, लेकिन घटाने का तो I don't think कि कोई भी ज्यादा स्कोप है अगर वो इन्फ्लेशन टारगेट्स लेके चल रहे हैं। सो, एक तरफ हम देख रहे हैं कि ग्रोथ को फोकस में आने वाला है तो इन्फ्लेशन शायद प्रेशर में रहेगा, inflation is going to go up. दूसरी तरफ आर बी आई की आर बी आई इंटरेस्ट रेट घटा नहीं सकती। और डेट फंड्स का हम लास्ट वन ईयर से यही सिचुएशन चल रहा है। अगर हम लास्ट वन ईयर का डायनेमिक बॉन्ड फंड्स के रिटर्न्स भी देखें तो लगभग zero to one percent return एक साल का रिटर्न है इनका।
सो, कोई कुछ भी रिटर्न इन्वेस्टर को मिला नहीं है। तो इस इसको हम अगर ये चीज को ध्यान में रखें तो अगर कोई भी एक साल डेढ़ साल का कोई भी निवेश करना चाहता है और रिकरिंग एक recurring deposit will be a good option कि एटलीस्ट कम से कम उन्हें आठ परसेंट टैक्सेबल ही हो, लेकिन एक क्लियर व्यू मिल रहा है कि इतना पैसे उनको डेफिनेटली एक या डेढ़ साल बाद मिल जाएगा।
बिल्कुल बिल्कुल।
सो शॉर्ट टर्म इन्वेस्टर्स फिलहाल from six months to eight months अगर या वन ईयर का भी टारगेट है हाँ। तो रिकरिंग डिपॉजिट ज्यादा बेहतर विकल्प होगा।
चलिए मृणाल, जल्द से जल्द आपको आर डी करने की सलाह your money से आज दी जा रही है। आगे बढ़ते हैं और संजय मुखर्जी हमारे साथ फोन लाइन पे मौजूद है। नमस्कार संजय, बताएं कहाँ से बोल रहे हैं और सवाल क्या है आपका?
मैं वाराणसी से बोल रहा हूँ।
हाँ जी पूछिए।
Good evening ma'am, good evening sir.
Good evening.
मुझे ये पूछना था, जैसे मैं इलाहाबाद बैंक में सर्विस करता हूँ एज ए पी ओ, मैं ढाई साल हो गई सर्विस की।
ठीक है।
मैं तीन एल आई सी पॉलिसीज में इन्वेस्ट करता हूँ, करीब साढ़े पैंतीस हज़ार के आसपास पर ईयर मेरा प्रीमियम जाता है।
हम्म
और प्लस मैं पी पी एफ अकाउंट भी खोला है, मैं साल में पाँच हज़ार दस हज़ार कुछ भी मतलब उसमें मैं डाल देता हूँ।
हम्म हम्म हम्म
लेकिन मैं जैसे चाह रहा हूँ कि मैं थोड़ा सा Investment करता हूँ, मैं सोचता हूँ पाँच या पाँच साल के अंदर मैं दस या पंद्रह लाख के आसपास जो है फंड मतलब एक साथ कैश इन हैंड मतलब चाहता हूँ।
हम्म हम्म ठीक है संजय, बताते हैं कि आपने जो निवेश किया है वो सही है या नहीं। हर्ष, हमेशा हम अपने शो पे कहते हैं दर्शकों को कि Insurance Investment ना करें, और यहाँ पर क्लियरली संजय की बात से आपको भी लग रहा होगा कि इन्होंने रिटर्न के चक्कर में ही Insurance प्रोडक्ट में Investment किया हुआ है। पी पी एफ में तो खैर आपकी Investment बिल्कुल ठीक है संजय, लेकिन बाकी की जो तमाम एल आई सी पॉलिसीज हैं उस पर मैं चाहती हूँ कि आप इनको कुछ राय दें।
वेल uh, well, uh, Sanjay ji, फिलहाल आप इन पॉलिसीज को कंटिन्यू रख सकते हैं क्योंकि जो जो इनका फोकस है वो पांच साल बाद इन्हें दस लाख रुपए चाहिए। तो ये पॉलिसीज के जरिए आप इसका टारगेट पूरा नहीं कर सकते हैं क्योंकि जो Insurance पॉलिसीज या आपका पी पी एफ अकाउंट भी है उसमें लिक्विडिटी जो है बहुत रिस्ट्रिक्टेड होती है, specially in the short term. तो पांच साल बाद अगर आप Insurance पॉलिसीज निकालना चाहते हैं, आपके शायद बहुत ही कम रुपए आपके हाथ में आएंगे लोन के तौर पर भी। सरेंडर तो एक अलग बात हो गई। सो uh, आप एक इन इन सब इन्वेस्टमेंट्स को अलग रख के इन्हें अपने एक टेन लाख से टारगेट या फिफ्टीन लाख का जो टारगेट आपका पांच साल के अंदर आपको इकट्ठा करना है उसमें आप ना जोड़ें। आप एक फ्रेश Investment शुरू कर सकते हैं जिसमें आप एक बैलेंस्ड पोर्टफोलियो बनाइए जिसमें इक्विटी ज्यादा हो। आप इक्विटी में एक्सपोजर लीजिए तो आपको शायद पांच साल का जो व्यू है उसमें एक बैलेंस्ड पोर्टफोलियो आपके लिए ठीक होगा। आप H D F C prudence fund में निवेश कर सकते हैं। हम अगर ट्वेल्व परसेंट रिटर्न्स देखें ये बैलेंस्ड पोर्टफोलियो की तरफ से, तो आपको जो लगभग twelve thousand two hundred rupees आपको हर महीने का निवेश करना होगा, तब आपका टेन लाख का पोर्टफोलियो बन जाएगा। अगर फिलहाल आपको जो आपका नेट टेक होम है उसके बाद ये ट्वेल्व थाउजेंड टू हंड्रेड थोड़ा मुश्किल लग रहा है निवेश करना, तो आप जितना हो सकता है शुरू करिए। पांच साल बाद जो भी कॉर्पस बनता है उसका और जो डिफरेंशियल अमाउंट है, तब आप अपनी एल आई सी की पॉलिसीज के सामने लोन लेने का सोच सकते हैं या उसे उस समय सरेंडर करने का सोच सकते हैं। और या पी पी एफ में भी प्रोविजंस है जिसमें आप थोड़ा लोन अपने अकाउंट में से ले सकते हैं। तो जो भी डिफरेंशियल है वो आप देखिएगा कि इससे फुलफिल हो जाए। और अगर आप ट्वेल्व थाउजेंड टू हंड्रेड कर सकते हैं और बारह परसेंट आपको मिलता है तो आपका टेन लैक्स का टारगेट जो है वो ऐसे ही पूरा हो जाएगा।
और संजय, आगे से आप किसी भी Insurance प्रोडक्ट में Investment ना करें, ये बात आपको ध्यान में रखनी होगी। यहाँ पे चूंकि आपने इतना अच्छा खासा Insurance पोर्टफोलियो बना के रखा है, मैं पूछना चाहूंगी कोई टर्म प्लान लिया है आपने?
हाँ, एक टर्म प्लान में एल I C जीवन आनंद है, एक वो है इंडोमेंट प्लस है, और एक हम पहले से बीमा चलाते थे सर्विस से पहले से।
हाँ हाँ हम्म इसके अलावा आपने कोई टर्म प्लान नहीं लिया हुआ है अपने लिए?
मैं टर्म प्लान टर्म प्लान कोई आइडिया नहीं है, तो लाइफ Insurance की।
इनको आइडिया ही नहीं है हर्ष, ऐसा ये कह रहे हैं।
वेल uh, संजय जी देखिए, Insurance का जो पर्पस होता है, जो स्पेसिफिक उसका uh, जो रिक्वायरमेंट हम समझते हैं वो होता है कि आपका रिस्क कवर। आप एक उदाहरण लीजिए, आप गाड़ी का Insurance लेते हैं, अगर गाड़ी का प्रीमियम जो आप भरते हैं, एक साल के बाद अगर आपकी गाड़ी को कुछ भी नुकसान नहीं हुआ तो वो प्रीमियम खर्चे के तौर पे चला जाता है। उसी प्रकार आपकी लाइफ Insurance में भी पॉलिसीज होती हैं। आप एक करोड़ का Insurance जो लेते हैं वो आपको दस हजार रुपए तक में सालाना खर्च पे मिलती है। तो उसका पर्पस ये होता है कि अगर आपको कुछ हो जाता है, आप कमाते हैं, आप आपके ऊपर डिपेंडेंट्स हैं, अगर आपको कुछ हो जाता है तो आपके परिवार को जो नुकसान होता है, जो फाइनेंशियली इनसिक्योरिटी होती है, वो चीज आप Insurance पॉलिसी से पूरी कर सकते हैं। अब आप तीस हजार रुपया लगभग साल का भर रहे हैं, आपकी तीन पॉलिसीज हैं। अगर आप देखेंगे तो इसमें जो कवरेज होगा आपके पास वो लगभग मेरे हिसाब से बीस से बीस या तीस लाख रुपए का ज्यादा कवरेज होगा ही नहीं। तो और तो इसकी वजह से हम आपको ये सोचना है कि पच्चीस लाख तीस लाख रुपए कितना मायने रखता है, उससे क्या होने वाला है। अगर वो सफिशिएंट नहीं है तो आप ज्यादा Insurance लेना होगा। अब ज्यादा Insurance लेने की बात करते हैं, आप सेविंग्स बेस्ड प्रोडक्ट्स अगर जोड़ते रहेंगे अपने पोर्टफोलियो में तो कितना ले पाएंगे। तो आपको एक टर्म प्लान इसी के लिए हम सजेस्ट करते हैं। टर्म प्लान एक लो कॉस्ट पॉलिसी है जिसमें आप कम पैसे देके ज्यादा कवरेज ले सकते हैं और और जो एक्चुअल आपकी Insurance रिक्वायरमेंट है तो आपकी फैमिली को ट्रू सेंस में प्रोटेक्शन मिलता है। तो आप टर्म प्लान एक समझ लीजिए, किसी से पर्सनली मिलके आप समझना चाहते हैं समझ लीजिए, नहीं तो एक टर्म प्लान अपने पोर्टफोलियो में जोड़ें जिससे आपके जो डिपेंडेंट्स हैं वो थोड़े प्रोटेक्टेड फील करें एटलीस्ट फाइनेंशियली।
चलिए संजय, उम्मीद करते हैं कि आपको अपने तमाम सवालों का जवाब आज your money से मिल गया होगा। इसी के साथ वक्त है एक ब्रेक का, लेकिन अगर आप भी हमसे mutual fund, insurance, loan, credit card या कंप्लीट Financial Planning से जुड़ा कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं तो हमें अपना सवाल अपने कॉन्टैक्ट नंबर के साथ ईमेल करें M F at money control dot com पर। आप चाहें तो फेसबुक पर भी जो हमारा पेज है अपना सवाल उस पर पोस्ट कर सकते हैं और your money के पुराने एपिसोड्स भी वहां देख सकते हैं। Your money में आपका फिर से स्वागत है। आज हम करा रहे हैं आपकी कंप्लीट Financial Planning और मेरे साथ बने हुए हैं Harshvardhan Roongta. हर्ष, हमें आ, सचिन पवार ने पुणे से अपना सवाल भेजा है ईमेल के जरिए। लगातार देखते हैं ये your money और उसके मुताबिक इन्होंने अपने लिए कुछ Financial Planning भी करने के बारे में सोची है, लेकिन उनके गोल्स पर मैं आऊँ उससे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन आपको दे देती हूँ इनके बारे में। बत्तीस साल के हैं ये और सालाना इनकम ऑलमोस्ट फोर लैक्स के आसपास है। तीन मेंबर हैं घर में, ये इनकी वाइफ और इनका एक बेटा। इन्होंने अपने लिए एक टर्म कवर लिया हुआ है पचास लाख का अवीवा लाइफ से और इनके पास एक फैमिली फ्लोटर भी है पाँच लाख का।
अब ये कहते हैं कि करंटली ये बीस हज़ार रुपये इन्वेस्ट कर रहे हैं पी पी एफ में और चालीस हज़ार रुपये की इनके पास एक एफ डी है। साथ ही इन्होंने एक Insurance पोर्टफोलियो भी अपना बनाया हुआ है जिसमें एल आई सी जीवन आनंद प्लान है चार लाख का, पिछले आठ साल से इन्होंने ये प्लान अपने पास रखा हुआ है। उसके बाद एल आई सी जीवन सरल भी है इनके पास ढाई लाख का, तीन साल से ये प्लान इनके पास पड़ा हुआ है। अब your money देखने के बाद ये कहते हैं कि इन्हें Mutual Fund में भी दिलचस्पी आ गई है Investment करने के लिए और इन्होंने अपने लिए एक पोर्टफोलियो भी सोचा हुआ है, कुछ रिसर्च की है जो मेरे ख्याल से आपकी स्क्रीन पर फ्लैश हो रही होगी। Birla Sun Life top hundred है, I C I C I Pru Dynamic, H D F C mid cap opportunities, H D F C balanced fund और बिरला सन लाइफ टॉप हंड्रेड। यहाँ पर इन्होंने अभी तक निवेश नहीं किया है, लेकिन इन्होंने रिसर्च करके ये फंड्स निकाले हैं जिनमें इन अमाउंट का ये निवेश करने की सोच रहे हैं। अब मैं आती हूँ इनके गोल्स पर। सबसे पहले बेटे की पढ़ाई के लिए इनको चाहिए तीस लाख रुपए पंद्रह साल के बाद, बच्चे की शादी के लिए चाहिए चालीस लाख रुपए बाईस साल के बाद, अपने रिटायरमेंट के लिए इनको चाहिए ढाई करोड़ रुपए और ऑलमोस्ट पच्चीस साल के बाद। और इन्हीं सब गोल्स के लिए ये अपनी Investment शुरू करना चाहते हैं। तो करंटली कितने का Investment ये कर सकते हैं? मेरे ख्याल से जिन फंड्स में इन्होंने जो नाम दिए हैं उतनी ही Investment ये करना चाहते हैं, उसके आगे की इंफॉर्मेशन उन्होंने नहीं दी है। सो ओवरऑल आपको ये कितने ट्रैक पे लगते हैं? और हमारे साथ सचिन पवार फोन लाइन पे भी जुड़ गए हैं। सचिन, आपने जो रिसर्च वर्क की है ये आपने किसी के साथ कंसल्ट करके की है या अपने आप your money को देखते हुए ही आपने ये फंड्स अपने लिए चुने हैं जिनमें आपको Investment करनी है?
नहीं, अभी अ, अ, मैं एक्चुअली रेगुलर आपका शो ऑब्जर्व करता हूँ और उसके रिगार्ड यानी वो शो फॉलो कर करने के बाद मैंने फंड सिलेक्शन किया है।
हम्म हम्म
एक्चुअली इसके लिए मैंने किसी का कोई सजेशन नहीं लिया है, तो इसीलिए मैंने वो सवाल भेजा था आपको कि एग्जैक्टली मेरी फंड सिलेक्शन सही है या नहीं।
हम्म हम्म जी जी बिल्कुल सचिन, आपका सवाल हमारे पास है और हर्ष, अब इनकी Financial Planning की शुरुआत हम करते हैं। समय कम है हमारे पास। टर्म प्लान अच्छा इनके पास है और फैमिली फ्लोटर भी लिया हुआ है। Investment पर आते हैं जो फंड इन्होंने चूज किए हुए हैं।
वेल I think इन्होंने uh, बहुत अच्छा काम किया सचिन जी। आपने जो पोर्टफोलियो बनाया है वो uh, बहुत अच्छी तरह रिसर्च किया है, आपने खुद किया है, तो मैं आपको एनकरेज करूंगा कि आगे जाते हुए भी आप अपने पोर्टफोलियो पे ऐसे ध्यान दें और ऐसे ही पोर्टफोलियो आप अपना बना लें। तो जो आपने फंड सिलेक्ट किए हैं वो अच्छे हैं, आप उसमें शुरू कर सकते हैं निवेश करना। आप आठ हजार रुपया एलोकेट किए हैं इन फंड्स में निवेश करने के लिए, वो भी ठीक है। और अगर आपको आपने एक क्वेश्चन भी डाला था कि अगर दो हजार रुपया और बढ़ाना है इसके अलावा तब कहाँ करें, तो आ, मैं सुझाव दूंगा कि बिरला के टॉप हंड्रेड फंड में ही आप निवेश करें। उस उधर आपने एक हजार रुपया एलोकेट किया था, उसकी जगह आप थ्री थाउजेंड कर लीजिए। सो पूरा टेन थाउजेंड का पोर्टफोलियो आपका बन जाएगा। इस प्रकार आप अपना निवेश करना शुरू कर सकते हैं। इसी प्रकार आप फॉलो करिएगा, ट्रैक करिए और हर दो साल में एक बार फंड के परफॉर्मेंस भी देख लीजिए। अगर कुछ डिविएट होता है या अपने पीयर्स के साथ जो कंपैरिजन में अच्छा नहीं करता है तो आप उस समय अपना चेंज करने का एक ऑप्शन देख सकते हैं।
चलिए, तो सचिन जल्द से जल्द अपने निवेश की शुरुआत कीजिए और डिसिप्लिन मेंटेन कीजिएगा, यही रूल है Investment का। बहुत बहुत शुक्रिया हर्ष आज शो पर आने के लिए। और Your Money में आज के लिए इतना ही, लेकिन आप बने रहिए C N B C Awaaz के साथ। नमस्कार।